नमस्कार दोस्तों, आप सभी का LawSikho के दैनिक समाचार विश्लेषण में। तो आज के आर्टिकल्स देख लेते हैं हम। आज का जो हमारा पहला आर्टिकल है, केरला के पुलिस एक्ट में नया संशोधन लाया गया है जिसकी काफ़ी आलोचना की जा रही है। तो उसी के बारे में यह हमारा पहला आर्टिकल है। हम जानेंगे ये संशोधन क्या है और इसकी आलोचना इतनी क्यों की जा रही है। उसके बाद में जो दूसरा हमारा आर्टिकल है ये है पॉल्यूशन के संबंध में। जैसे स्टबल बर्निंग, पराली को जलाने की जो समस्या है, इसके बारे में काफ़ी बात हो चुकी है, लेकिन उसके अलावा भी और दूसरे भी कारक हैं जिनके कारण पॉल्यूशन होता है और इससे सिर्फ जनमानस को ही नहीं, साथ ही साथ जो किसान है उसकी जो क्रॉप है उसको भी काफ़ी हानि पहुंचती है। तो इस सारी चीज़ों के बारे में हम इस आर्टिकल में जानेंगे। उसके बाद में जो तीसरा आर्टिकल है ये ब्रह्मपुत्र रिवर से संबंध में है। जैसे आपको चाइना के बारे में पता है कि आए दिन कुछ ना कुछ समस्या वो भारत के लिए और पड़ोसी के जो देश है उनके लिए खड़ा करता रहता ही है। तो उसी और अपना और स्थिति जारी रखते हुए चाइना ने इस बार ब्रह्मपुत्र रिवर पे कुछ कंस्ट्रक्शन इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की तैयारियों में है, जिसके कारण ये भारत और कुछ जो आसियान कंट्रीज है उनके लिए काफ़ी हानिकारक साबित हो सकता है। तो हम जानेंगे कि क्या गतिविधियां की जा रही है, उससे हमको कैसे हानि हो सकती है, क्या स्पेकुलेशन है, उसके बारे में हम जानेंगे। अंत में हमारा न्यूज़ इन फ्लैश है जिनमें हम महत्वपूर्ण समाचारों के बारे में चर्चा करते हैं। तो चलिए मैं आगे बढ़ूं उससे पहले ये LawSikho की कुछ कोर्सेस और पैकेजेस है, इन्हीं में से एक कोर्स है लॉर्ड ऑफ द कोर्सेज, जो कि हमारी न्यायिक परीक्षा की तैयारी के लिए है। उसके अलावा ये और कुछ कोर्सेस हैं, इन सारे कोर्सेज की जानकारी आपको LawSikho की वेबसाइट पे मिल जाएंगी। तो आज का हमारा एमसीक्यू देख लेते हैं, वह यह है कि UN population award individual category में 2020 में किन को दिया गया। आपका ऑप्शन ए है गाय ग्यालयम सेंगे चोडेन वांगचुक, ऑप्शन बी है मैरी कॉम, ऑप्शन सी है मेधा पाटकर, या option D Aung San Suu Kyi. जो भी आपका उत्तर हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। आप जब भी कमेंट बॉक्स में अपना आंसर लिखते हैं तो ऐसा लगता है कि हाँ आप लोग रिस्पॉन्स कर रहे हो और आपको इस लेक्चर का, इस एनालिसिस का फ़ायदा मिल रहा है। तो चलिए वर्णनात्मक प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। वह यह है कि केरल पुलिस अधिनियम में जो हाल ही में संशोधन किया गया है वो कैसे अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर एक हमला बताया जा रहा है। इसकी एक इस कथन की एक आलोचनात्मक विश्लेषण कीजिए। आप आपका उत्तर 250 शब्दों में लिख सकते हैं। तो चलिए पहला आर्टिकल जो है हमारा इसी केरल पुलिस अधिनियम का जो संशोधन किया जा रहा है 2020 में उसके बारे में है। जैसे कि अभी विधानसभा अपनी बैठक में नहीं है, तो अगर आपको कुछ कानून लाना है तो वो आप ऑर्डिनेंस के माध्यम से लेकर आ सकते हैं। तो उसी तर्ज पे वहाँ की जो गवर्नमेंट है उन्होंने ये ऑर्डिनेंस लाया है, जिसको अभी जो गवर्नर है उनकी तरफ से भी सहमति मिल गई, उन्होंने भी साइन कर लिया है। तो इसमें क्या आरोप लगाया गया है? इसमें ये आरोप लगाया गया है कि अगर कोई भी ऐसा सोशल मीडिया का पोस्ट होता है जो कि थ्रेटनिंग, अब्यूसिव या ह्यूमिलेटिंग है तो आपको सजा होगी। थ्रेटनिंग मतलब कुछ डरावने वाला, अब्यूसिव मतलब आप किस पे कुछ आरोप लगा रहे उस, उसका वो मतलब होता है, ह्यूमिलेटिंग मतलब आप किसकी यहाँ पर निंदा कर रहे हैं। तो ये सारी अगर कोई गतिविधि आपके तरह द्वारा सोशल मीडिया पे देखने को मिलती है तो ये जो आपकी गतिविधि है, जो आपकी पोस्ट है, वो पनिशेबल मानी जाएंगी। तो ये नया सेक्शन इंसर्ट किया जा रहा है जो कि है सेक्शन 118 A in Kerala police act. तो ये पूरा कानून है। उसके अलावा बात ये आती है कि इसकी इतना आलोचना क्यों है, इतना क्रिटिसिज्म क्यों है इसका। तो पहला जो बिंदु है वो तो ये है कि ये जो कदम है केरला गवर्नमेंट का, ये इंक्रोचमेंट है फ्री स्पीच और इंडिविजुअल लिबर्टी पे, जो आपकी स्वतंत्रता है और उसके साथ जो बोलने की आपकी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है और जो व्यक्तिगत लिबर्टी है उन पर ये हमला है। उसके अलावा कहीं ना कहीं जो हमारी एग्जीक्यूटिव है, जो कार्यपालिका है, उसकी एक निरंकुश जो हमेशा गतिविधियां देखने को मिलती है, उसका ये गलत तरीके से एक अब्यूज़ किया जा रहा है पावर का, यह हमको देखने को मिलता है। क्योंकि ये रेगुलेट, अ, एग्जीक्यूटिव यहाँ, एग्जीक्यूटिव जो यहाँ पे रेगुलेट और रिस्ट्रिक्ट कर रही है फ्री स्पीच को। उसके अलावा राइटर ये बताते हैं कि आपको ऐसा प्रावधान लाने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि जो इंडियन पिनल कोड है, आईपीसी जो है, हमारी भारतीय दंड संहिता जो है, उसमें ऑलरेडी ऐसे प्रोविजंस है जिनके कारण, अ, जिनके द्वारा अगर कोई ऐसी गतिविधि की जाती है जिससे फ्री स्पीच का जो रिस्ट्रिक्शन है वो वायलेट हो रहे हैं, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन वायलेट हो रहे हैं, तो आपके पास आईपीसी के प्रावधान है, तो फिर नया प्रावधान लाने की आपको क्या ज़रूरत है। तो कोर्ट ने इस संबंध में कुछ केसेस, अ, कुछ निर्णय दिए हैं। अ, सुप्रीम कोर्ट ने Shreya Singhal versus Union of India 2015 का केस हुआ था, काफ़ी फेमस केस था, जिसमें सेक्शन 66 ए जो आईटी एक्ट का है उसको स्ट्रक डाउन कर दिया गया था। तो इसमें give, uh, give the government power to arrest and imprison an individual for alleged offensive online post. तो ये जो प्रावधान होता था 66 A in information, uh, technology act 2000, तो अगर आपकी पोस्ट ऑफेंसिव गवर्नमेंट को लगती है तो यहाँ पे गवर्नमेंट को पावर मिल जाती है कि वो आपको अरेस्ट और आपको जेल में बंद कर दे। तो इसी प्रावधान का काफ़ी मिसयूज किया जा रहा था, अलग-अलग राज्यों में हुआ था, केंद्र, अ, केंद्र सरकार के द्वारा भी हुआ था, इसलिए इसे स्ट्रक डाउन कर दिया गया। उसके अलावा जैसे अभी जो नया सेक्शन है ये 118 ए में यहाँ पर, अ, संशोधन की बात करी हुई है। इससे पहले सेक्शन वन हंड्रेड एटी, अ, एटीन डी जो हुआ, हुआ करता था, अभी ए है, इससे पहले एटीन डी हुआ करता था of Kerala police act which prescribed jail term for indecent statement और कमेंट्स। तो अगर आपकी कोई इनडिसेंट स्टेटमेंट और कमेंट होती है तो उसके लिए आपको जेल हो सकती है। तो ऐसा प्रावधान आया था, उसे भी स्ट्रक डाउन कर दिया गया है। उसके बावजूद भी अभी जो केरला गवर्नमेंट है उन्होंने एक नया ऐसा प्रावधान लाया था। अब इन सारी चीज़ों में समस्या ये होती है कि जब भी, भी आप इनडिसेंट स्टेटमेंट की बात करते हो या आप ह्यूमिलेटिंग पोस्ट की बात करते हो, अब्यूसिव पोस्ट की बात करते हो, थ्रेटनिंग पोस्ट की बात करते हो, तो यहाँ पर इनकी कुछ ऐसी परिभाषा नहीं है।
तो आ, कहीं भी कानून में इनकी परिभाषा हमको देखने को नहीं मिलती, होती भी है तो काफ़ी वेग होती है, जिसके कारण ये बहुत चांसेस बढ़ जाते हैं कि ऐसे जो प्रोविजंस हैं इनका मिसयूज बहुत ज़्यादा हो सकता है। इसीलिए इस प्रकार के प्रोविजन कम से कम हमारे अगर संविधान की अगर आ, सोल की बात करें, अंतरात्मा की बात करें, तो उसके हिसाब से ये बिल्कुल ठीक नहीं होते हैं। वो आर्टिकल 19 में जो हमको फंडामेंटल राइट मिला है फ्रीडम ऑफ स्पीच का, उसके टोटली अगेंस्ट जाते हैं। इसलिए टाइम एंड अगेन इसको सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ऐसे प्रावधानों को स्ट्रक डाउन किया जाता है। तो चलिए जो हमारा दूसरा आर्टिकल है वायु प्रदूषण के संबंध में है, जो दिल्ली और उसके अलावा जो गंगा का पूरा एक तटीय क्षेत्र है, पूरा गंगा का जो मैदान है, वहाँ पर पॉल्यूशन हमको देखने को मिलता है। तो आप ये पहली पिक्चर में देख सकते हैं कि किस तरीके से हालत हालत हो जाती है। अगर आप उत्तर भारत के इन शहरों से नहीं संबंध रखते तो आपको इस तस्वीर से एक अंदाज़ा आ जाएगा। तो यहाँ पर समाचार में ये क्यों बना हुआ है, तो जैसे ही विंटर आती है, जैसे ही ठंडियों का मौसम आता है, जो wind slows and temperature drops, तो विंड स्लो हो जाती है और टेम्परेचर नीचे गिर जाता है। And suspended particulate matter will accumulate. तो जो प्रदूषण फैलान, जिनके कारण प्रदूषण होता है, ये कणों की संख्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो यहाँ पे people in Delhi and Indo Gangetic plains are being affected largely. तो जो दिल्ली और ये गंगा के तटीय क्षेत्र में जो भी लोग रहते हैं उनके स्वास्थ्य पे काफ़ी विपरीत परिणाम ऐसे वायु प्रदूषण डालता है। तो इसके रीज़न क्या है वो हम जान लेते हैं। स्टबल बर्निंग। तो स्टबल बर्निंग का डिबेट हमारा पहले से काफ़ी हमने पिछले आर्टिकल्स में भी डिस्कस करा है। तो स्टबल बर्निंग की सबसे बड़ी समस्या है पराली को जलाने की, जो किसानों के पास में कोई ऑप्शन नहीं होता है। अभी वैसे कुछ और सॉल्यूशंस के साथ में आई है कुछ गवर्नमेंट्स, तो ये कदम अगर आगे बढ़ता है तो ये समस्या से हम निदान पाया जा सकता है। उसके अलावा जो दूसरा रीजन माना जाता है वो है एटमॉस्फेरिक अमोनिया का। अब ये जो एटमॉस्फेरिक अमोनिया है ये फर्टिलाइजर्स, एनिमल हस्बेंड्री और एग्रीकल्चर जो प्रैक्टिसेस है ये वहाँ से आती है। और ये जो अमो जो एटमॉस्फेरिक अमोनिया यहाँ से रिलीज होती है फर्टिलाइजर, एनिमल हस्बेंड्री और एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस से, ये जाके मिल जाती है जो पावर प्लांट से जो एमिशन किया जाता है उनसे, ट्रांसपोर्टेशन जो हमारे व्हीकल्स है उनसे जो एमिशन होता है उनसे, और साथ में फॉसिल फ्यूल जैसे कोयला वगैरह को हम जलाते हैं तो इनके प्रदूषण से। तो यहाँ पर खेती के जो जुड़ी हुई चीज़ें हैं उनका प्रदूषण और ये जो बाहर का जो इंडस्ट्रियल चीज़ें हैं इनका प्रदूषण मिलके जो पॉल्यूशन का लेवल होता है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। जैसे आप देख सकते हैं, जैसे फर्टिलाइज़र हम ज़मीन में डालते हैं, अब होता ये है कि इतना ज़्यादा फर्टिलाइज़र लोग यूज़ कर लेते हैं कि उससे फर्टिलाइज़र जो है ऊपर हवा में आने लग जाता है, जैसे आप ये एरो के माध्यम से देख लेते हैं। उसके साथ में फैक्ट्री से भी प्रदूषण आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर सब मिलके जो पर्टिकुलेट्स है वो काफ़ी ज़्यादा, जो कण हैं पॉल्यूशन फैलाने वाले, ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो चीन में एक स्टडी की गई है तो उनकी फाइंडिंग ये आई है कि The ammonia emission can account for one fourth to one third of particulate matter pollution. तो जिन कणों के द्वारा पॉल्यूशन किया जाता है उसमें बहुत बड़ी भूमिका अमोनिया एमिशन की है। ये करीब करीब एक चौथाई या एक तिहाई तक कंट्रीब्यूट करता है पॉल्यूशन के लिए। उसके अलावा बात ये आती है कि how air pollution affects agriculture. जैसे मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था कि किसानों को इससे अफेक्ट होता है, उनकी जो कृषि है, उनकी जो क्रॉप्स है, उसको इससे अफेक्ट होता है इस पॉल्यूशन से। तो वो जानते हैं हम कैसे है। तो particulate matter and ground, uh, level ozone तो cause double digit loss in crop yields. तो यहाँ पे डबल डिजिट लॉस जो है वो क्रॉप की जो उत्पादकता होती है उसमें देखने को मिलता है। अब वो कारण उसका ये आ जाता है, जैसे आपका यहाँ पे धुंध छा जाती है तो प्रॉपर जो सनलाइट है वो क्रि-, जो क्रॉप है हमारी, जो हमने फसल लगाई है, उस तक पहुँच नहीं पाती है। इसके कारण ये होता है कि प्लांट के सेल डैमेज होते हैं पॉल्यूशन से। तो वैसे उसके साथ में जो फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया होती है जिसमें सूरज की किरणों की बहुत बड़ी भूमिका है, वो भी हैंडीकैप्ड हो जाती है, वो भी अपने आप में विकलांग हो जाती है, जिसके कारण प्लांट्स के जो स्वास्थ्य है उस पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। तो रिलेटेड स्टडीज की कुछ बात करी है। The two pollutant has restricted 30% of India's wheat yield. तो यहाँ पे टॉनी फिशर 2019 की ये एस्टिमेशन है कि टू पॉल्यूटेंट्स के द्वारा जो भारत में गेहूँ की उत्पादकता है वो 30% तक कम हुई है। उसके साथ में high ozone in part of Haryana and Punjab could diminish rice yield by 1/4 and cotton by half. तो एटमॉस्फेरिक केमिस्ट्री और, अ, फिजिक्स डिस्कशन के माध्यम से, अ, ये आंकड़े दिए गए हैं कि हरियाणा में जो हाई ओजोन पार्ट होता है, इसके कारण हरियाणा और पंजाब के राज्यों में जो राइस की यील्ड है, जो उत्पादकता है राइस की, चावल की, वो एक चौथाई से कम हो जाती है। और कॉटन में तो बहुत बुरा प्रभाव डालता है, करीब करीब आधी आपकी फसल की उत्पादकता को ये प्रभावित कर सकता है। तो यहाँ पर राइटर ने जो डिस्कशन का स्टार्ट करा था इस आर्टिकल में कि क्या आप चाहेंगे पे करना जिसके माध्यम से आपका पॉल्यूशन ही हो, टैक्स पेयर का मनी जो जा रहा है वो पॉल्यूशन को ही बढ़ावा दे रहा है, तो वो कैसे पॉल्यूशन को बढ़ावा दे, बढ़ावा दे रहा है, उसको कैसे मोटिवेट कर रहा है पॉल्यूटिंग बिहेवियर को, वो थोड़ा बात कर लेते हैं। पहली बात तो ये है कि फ्री वाटर मिल रहा है, फ्री पावर मिल रहा है। फ्री वाटर मिलने के कारण क्या हो रहा है कि हमारा जो ग्राउंड लेवल है उसका कोई चेक्स बैलेंसेस हमारे पास में नहीं है, जिसको जितनी मर्जी आई है वो उतना पानी उसके से लेते जा रहा है। यहाँ पे प्रॉपर वे में हमने किसानों को, अ, यहाँ पे ट्रेन नहीं किया है कि आप कैसे कम से कम पानी में ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादक कर सकते हैं। तो इससे किसानों के पास में जितना उनको पानी मिल रहा है उतना वो लेते जा रहे हैं। उसके साथ में फ्री पावर मिल गई है कुछ राज्यों में कि आपको जितनी मशीनें चलाना है, आपको जितनी मोटर चलाना है पानी निकालने के लिए आप चला सकते हैं, जितनी ट्यूबवेल चलाना आप चला सकते हैं। तो ये जो हमारा, अ, पर्यावरण है इस पर इसका बहुत विपरीत परिणाम पड़ता है। उसके अलावा सरकार के द्वारा जो प्रोक्योरमेंट किया जाता है, फिर वो, अ, दाल का हो, धान्य का हो, खेती का हो, ये फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया करती है। अब यहाँ पर ओपन एंडेड प्रोक्योरमेंट है कि जितना आपने पैदा कर दिया हम उतना सारा ले लेंगे, लेकिन यहाँ पर राइटर बताते हैं कि हमको समझने की आवश्यकता है कि हमारी ज़रूरतें कितनी है, उसके हिसाब से प्रोक्योरमेंट हो। क्योंकि किसान ये देखता है कि ठीक है ये फसल उसाई, उगाई मैंने तो इसका मिनिमम सपोर्ट प्राइस है तो इसको तो सरकार ले ही लेगी। लेकिन ऐसा जो एक मेंटेलिटी है ये बहुत गलत होते जा रही है। इसके कारण हो ये रहा है कि किसान केवल वही वही फसल उत्पादन कर रहा है, उसके साथ उसके कारण ये हो रहा है कि नेचुरल रिसोर्सेज जो है उन पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ रहा है और ये पॉल्यूशन के लिए भी अकाउंट कर रहे हैं। उसके साथ में जैसे अमोनिया की बात करिए, ये अमोनिया जो है ये खास तौर पे फर्टिलाइज़र से आता है, तो यहाँ पर सरकार ने सब्सिडाइज फर्टिलाइज़र दे के रखा है, तो किसान बिना इसके बारे में जानकारी, जानकारी लिए फर्टिलाइज़र को एकदम अंधाधुंध तरीके से यूज़ करते जा रहे हैं। तो यहाँ पर ज़रूरत है कि कम से कम हम इस और ध्यान दें और फर्टिलाइज़र जितनी ज़रूरत है केवल हम उतना ही बांटें, जिससे जो फर्टिलाइज़र है ये हमारे पानी में ना आ जाए, क्योंकि फर्टिलाइज़र वह है कि नदियों में भी चले जाता है और अभी हमने जैसे पिछला डिस्कशन करा कि ये हवा में भी जाता है और पॉल्यूशन के लिए अकाउंट करता है। तो कौन-कौन से स्टेप रिक्वायर्ड है, कौन-कौन से कदम उठाने की आवश्यकता है, वो राइटर ने कुछ सजेस्ट करे हैं। पहला ये कि shift nature of support to farmers from input to investment subsidies. तो यहाँ पर आप जो इनपुट, अ, सब्सिडीज देते हैं उसके जगह पर आप इन्वेस्टमेंट सब्सिडीज दिए, मतलब conversion of paddy areas to crops that consume less water, power, fertiliser and do not create stubble. मतलब यहाँ पर आपका जो कृषि का तरीका है उसको बदलने की ज़रूरत है, एक ऐसे तरीके आपने को निजात करने की ज़रूरत है और सर, किसानों को इससे अवगत कराने की ज़रूरत है जिसमें पानी की खपत कम हो, बिजली की खपत कम हो, उर्वरक फर्टिलाइजर्स की कम, खपत कम हो और स्टबल तो बचे ही नहीं। उसके अलावा डाइवर्सिफिकेशन पैकेज होना चाहिए जिसमें सेंट्रल और स्टेट दोनों का कंट्रीब्यूशन होना चाहिए, क्योंकि जब तक स्टेट का कंट्रीब्यूशन नहीं आएगा स्टेट वो एक्सपेंडिचर पे ज़्यादा ध्यान नहीं देगा। तो यहाँ पर स्टेट का क्या एक्सपेंडिचर हो रहा है, वाटर लेवल उससे अफेक्ट हो रहा है कि नहीं, पॉल्यूशन, अ, के लिए अकाउंट कर रहा है कि, इन सब चीज़ों की यहाँ पर ध्यान देने की जो दोनों सरकारों को ज़रूरत है और पैकेज को डाइवर्सिफाई जितना हो सकता है उतनी करने की भी आवश्यकता है। उसके साथ में free price of fertilisers and provide subsidy in case per hectare basis, demand driven, मतलब आप फर्टिलाइजर जो उर्वरक है वो केवल उतने ही दीजिए जितने की ज़रूरत हो, जितना उसके पास में हेक्टर ज़मीन है उसके माध्यम से आप उतना उनको फर्टिलाइजर दीजिए जिससे इसका दुरुपयोग ना किया जाए, जितनी डिमांड हो उतना ही इसका सप्लाई किया जाए। उसके साथ में restrict government procurement of paddy, मतलब जैसे पैडी का प्रोक्योरमेंट है पर्टिकुलरली तो उसको भी रिस्ट्रिक्ट करने की ज़रूरत है, जितनी आपकी ज़रूरत है केवल आप उतना ही लीजिए। अननेसेसरी अगर हम प्रोड्यूस करते हैं और उसके कुछ नकारात्मक परिणाम है तो हमको इस और ध्यान देना बहुत ज़रूरी है और जो हमारी पॉलिसीज है, जो हमारे निर्णय हैं पहले से लिए हुए, उनको भी रिवाइज करने की यहाँ पर आवश्यकता है।
तो चलिए जो दूसरा हमारा आर्टिकल है, ये हिमालय में इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार कर रहा है चीन, जो कि ब्रह्मपुत्र रिवर के आसपास, तो उससे भारत को कुछ समस्या हो सकती है। तो यारलुंग रिवर बोला जाता है ब्रह्मपुत्र रिवर को, चाइना में चाइना से ही निकलती है ये, चीन से ही निकलती है, वहाँ पे उसको यारलुंग कहा जाता है। तो यहाँ पर कुछ कंस्ट्रक्शन किया जा रहा है डैम्स का, जिससे भारत की जो जनसंख्या है उस पर प्रभाव पड़ सकता है, हमारे जो क्षेत्र है जहाँ से ब्रह्मपुत्र बहती है उन क्षेत्रों पर प्रभाव पड़ सकता है, उसके बारे में हम जान लेते हैं। तो यहाँ पर चाइना वाटर अवेलेबिलिटी की बात की गई कि चाइना में वाटर अवेलेबिलिटी के लिए ये कंस्ट्रक्शन किया जा रहा है, डैम्स की कंस्ट्रक्शन किया जा रहा है। तो एक बड़ा एम्बिशियस इनका प्लान है कि हम साउथ और नॉर्थ जो कैनल्स हैं इनको जोड़ेंगे। तो साउथ चीन जो है और नॉर्थ चीन जो उत्तर और दक्षिण को, उनके कैनल्स को हम जोड़ेंगे। तो यहाँ पर ये होगा कि blocked rivers like Mekong and its tributaries. तो मेकोंग रिवर जो है, जो कि थाईलैंड, वियतनाम, लाओस और कंबोडिया को पानी पहुंचाती है, ये ब्लॉक हो जाएंगी। इसके कारण हो, उसके इसका, इसका परिणाम ये है कि थाईलैंड, वियतनाम और लाओस, कंबोडिया जैसे कंट्रीज को पानी की आपूर्ति पूरी नहीं हो पाएंगी, क्योंकि ये ब्लॉक कर देंगे, सिर्फ इसको चीन ही यूज़ करेगा, तो इन सारे देशों तक पानी नहीं पहुंच पाएगा। तो इसका रीज़न क्या है कि क्यों चाइना इतना उतावला है यहाँ पर कि वो चाहता है कि वो नॉर्थ और साउथ कैनल्स को जोड़े। तो पहली बात तो ये हमको समझने की ज़रूरत है कि अगर जनसंख्या की दृष्टि से चीन सबसे बड़ा देश है, इनकी जनसंख्या जो है वो 20% है वर्ल्ड की टोटल जनसंख्या के अनुपात में देखें तो ये 20% है। लेकिन अगर वाटर रिसोर्सेज की बात करें तो ये इनके पास में 7% है। तो यहाँ पर जो सदर्न रीजन है इस कंपैरेटिवली वाटर रिच, तो जो दक्षिणी भाग है, तिब्बत वाला एरिया है और जो भारत से लगा हुआ एरिया है, यहाँ पर पानी की बहुलता है, पानी बराबर है, पानी की कोई भी किल्लत नहीं देखने को मिलती। लेकिन वही नॉर्थ रीजन में जाते हैं तो नॉर्थ रीजन में कंपैरेटिवली इतना पानी नहीं है। इसलिए ये चाहते हैं कि जो साउथ का पानी है, जो साउथ चाइना में पानी है, उसको यूटिलाइज करके हम नॉर्थ चीन में भी पहुँचाएँ। तो ब्रह्मपुत्र रिवर के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन बहुत ज़रूरी हो जाती है। जैसे ब्रह्मपुत्र रिवर जो है ये बहुत बड़ा वरदान भी है, उसके साथ में इसका अभिशाप भी देखने को मिलता है, क्योंकि हर साल कम से कम इसकी दो बाढ़ें देखने को मिलती हैं। ये बाढ़ जो है पहली तो आपको समर्स में देखने को मिलती है, गर्मियों के दिनों में देखने को मिलती है। अब यहाँ पे प्रश्न ये आ जाता है कि गर्मियों के दिनों में कैसे हमको देखने को मिलती है, क्योंकि होता ये है कि गर्मी बढ़ने के कारण अब ये नदी जो है वो हिमालय से आती है, जो हिमालय का पानी पिघलता है वही नदी के फॉर्म में कन्वर्ट होता है। तो गर्मियाँ बहुत ज़्यादा बढ़ने के कारण और आजकल ग्लोबल वार्मिंग के चलते टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, इससे हिमालय की जो स्नो है, जो बर्फ़ है, बहुत तेज़ी से पिघल, पिघलती है। तो इसके कारण एकाएक जो नदियों का स्तर है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। उसके अलावा मानसून में बारिश भी हो रही है और हिमालय से पानी भी आ रहा है, तो उससे तो पानी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता ही है। तो frequency of floods are increase due to climate change impact on high and low flows. तो यहाँ पर क्लाइमेट चेंज जो है वो बहुत बड़ा यहाँ पर एक प्रश्न बन जाता है, जिसके कारण जो फ्लड की संख्या है, फ्रिक्वेंसीज है, वो बहुत ज़्यादा अभी बढ़ती हुई हमको दिखती है। उसके अलावा concern for population and food security in India and Bangladesh. तो यहाँ पर फूड सिक्योरिटी जो है, खाद्य सुरक्षा जो है, भारत और बांग्लादेश के लिए एक बड़ा कंसर्न बन जाता है, क्योंकि इनकी बहुत बड़ी पॉपुलेशन जो है वो ब्रह्मपुत्र रिवर पे डिपेंड है। तो यहाँ पे challenges from construction of dams क्या हो सकते हैं, तो तीन बिंदु दिए हुए। सबसे पहले तो डिग्रेडेशन होगा पूरे ब्रह्मपुत्र बेसिन का। यहाँ पर जो भी इकोसिस्टम है उसको डिस्टर्ब होगा, क्योंकि आप यहाँ पर कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, जो नेचुरल फ्लो है वो कहीं ना कहीं इससे बदलेगा। उसके अलावा Brahmaputra basis basin is one of the world's most ecological sensitive basin, identify as one of the thirty fourth thirty four biological hotspot. उसी में काजीरंगा नेशनल पार्क भी है। तो यहाँ पर जो ब्रह्मपुत्र बेसिन है इसको काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि इकोलॉजिकल सेंसिटिव बेसिन इसको माना जाता है। वर्ल्ड के 34 बायोलॉजिकल हॉटस्पॉट है, उन्हीं में से ये एक है। और हमारा जो काजीरंगा नेशनल पार्क है वो भी यहाँ पर है। और काजीरंगा नेशनल पार्क में आपको पता होगा कि 15 थ्रेटेंड स्पीसीज है, तो उनके लिए भी ये काफ़ी एक हानिकारक चीज़ है, उनकी भी लाइफ के लिए ये बहुत थ्रेटनिंग चीज़ है। उसके अलावा location posters, Himalaya are most vulnerable to earthquake and seismic activity. तो हिमालय का जो निर्माण हुआ है ये दो प्लेट्स के टकराने के कारण हुआ है, तो इसीलिए ये जो लोकेशन है अपने आप में बहुत ज़्यादा वल्नरेबल है टू अर्थक्वेक्स। तो भूकंप होने की बहुत ज़्यादा यहाँ पे आशंका रहती है। उसके अलावा और जो दूसरी सेस्मिक एक्टिविटीज़ गतिविधियाँ है उसकी भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पर इंडिया वाटर अवेलेबिलिटी के बारे में देख लेते हैं कि भारत में पानी की क्या स्थिति है। तो भारत में हमको कई रिवर्स देखने को मिलती है, ठीक है, कुछ रिवर बारह महीने बहती है, कुछ रिवर आ, कुछ ही समय के लिए मानसून और ठंडियों के समय बहती है और गर्मी में सूख जाती है। तो 17 परसेंट ऑफ वर्ल्ड्स पॉपुलेशन जो है वो भारत में रहती है, लेकिन हमें जो पानी है वो केवल वर्ल्ड का चार प्रतिशत ही मिला हुआ है। और अगर हम गर्मियों की बात करें, समर की बात करें, तो majority of urban area face water shortage. तो यहाँ पर गर्मियों के दिनों में हमको मेजोरिटी हमारे अर्बन एरिया जो है शहरी क्षेत्र है इसमें पानी की समस्या देखने को मिलती है।
उसी में जो साउथ वाला एरिया है उसके साथ में जो वेस्ट का एरिया है, इनको बहुत ज़्यादा समस्या देखने को मिलती है गर्मियों के दिनों में, क्योंकि यहाँ से जो रिवर आ रही है, जैसे आप देखते हैं नर्मदा हो, ताप्ती हो, गोदावरी है, कृष्णा है, कावेरी है, ये कुछ बड़ी नदियाँ हैं। तो ये जो नदियाँ है ये सीजनल रिवर्स होती है, मानसून में इनमें पानी फुल होता है और ये पानी जो है वो गर, गर्मियों के मार्च, फरवरी मार्च तक सस्टेन हो पाता है, ज़्यादातर अप्रैल तक जा पाता है। लेकिन जैसी गर्मियाँ आती है तो इनका जल स्तर काफ़ी ज़्यादा नीचे गिर जाता है और ये बहुत सारी नदियाँ तो सूख जाती है। इसके कारण जो साउथ का एरिया है हमारा, उसके साथ में जो वेस्ट का एरिया है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा पानी की समस्या से इन एरियाज़ को जूझना पड़ता है। उसके अलावा like China, India too has a ambitious north south river linking project. तो हमारे नॉर्थ में अगर हम देखें तो गंगा है, ब्रह्मपुत्र है, तो ये जो रिवर्स है, यमुना है, ये जो रिवर्स है, यहाँ पे बारह महीने पानी रहता है। ये हिमालय से क्योंकि रिवर्स आती है, तो इंडिया में भी एक एम्बिशियस प्लान है कि हम साउथ और नॉर्थ की रिवर्स को कनेक्ट करें, जिससे पूरे भारत को बराबर रूप में पानी मिल पाए। तो यहाँ पे अल्टरनेटिव सॉल्यूशन क्या हो सकता है भारत के लिए भी और चीन के लिए भी, कि आप डिसेंट्रलाइज्ड नेटवर्क बिल्ड करें, आप विकेंद्रित जो नेटवर्क है आपका बिल्ड करें, आप चेक डैम्स बनाएँ, आप रेन कैप्चरिंग लेक्स बनाएँ, ऐसे आप झी लेक्स बनाएँ, ऐसे झीलें बनाएँ जिसमें बारिश के समय में पानी उसमें रुक जाए और वो हम बारह महीने यूज़ कर पाए। उसके अलावा भारत में बहुत सारी traditional means of water capture भी है, जैसे राजस्थान में बहुत सारे लंबे लंबे बहुत बारीक और लंबे कुएँ कर दिए जाते हैं। तो वैसे कुछ ट्रेडिशनल हमारी मेथड्स है, उनको वापस रिवाइव करने की आवश्यकता है जिससे हम पानी का संग्रहण कर पाएँ। तो चलिए हमारे न्यूज़ इन फ्लैश पे आते हैं आज। तो पहला जो न्यूज़ है वो है चाइना के संबंध में। तो चाइना ने यहाँ पे एक मून प्रोब स्टार्ट किया है कि वो मून पर जाके, चंद्रमा पर जाके खोजबीन करेगा। तो मिशन चैंग ई फाइव है, ये एक अनक्रूड स्पेसक्राफ्ट होगा, इसमें कोई भी मनुष्य नहीं होगा और ये वहाँ पर लूनर रॉक्स और सॉइल जाके इकट्ठा करेगा। उसके अलावा जो दूसरी न्यूज़ है ये है पार्लियामेंट पैनल के बारे में। ये एक लॉ लाने वाले हैं जो कि काउंटर बायो टेररिज्म के से डील करेगा। तो to ensure security against biological weapons includes strengthening disease surveillance and animal human interference training and capacity building for management of public health emerging from use of bioweapons and strengthening research and surveillance. तो समय के साथ में जो है टेररिज्म के अलग-अलग फॉर्म देखने को मिलते हैं। कोरोना वायरस इतनी बड़ी समस्या है, अब इससे एक आशंका लगाई जा सकती है अगर ऐसी और भी कोई बीमारियां हैं। अब इसका आरोप तो यहाँ पर सिद्ध नहीं हो पाया था, लेकिन बहुत ज़्यादा सवाल उठाए गए थे कि ये एक तरीके का टेररिज्म है जो चाइना ने फैलाया है, इसकी पुष्टि नहीं हो पाई। लेकिन यहाँ पर एक चांसेस बढ़ जाते हैं कि बायोलॉजिकल वेपन्स यूज़ किए जा सकते हैं। तो उसी के लिए गवर्नमेंट, हमारी जो पार्लियामेंट है, उनका पैनल सेटअप किया गया है कि ये एक लॉ ऐसा ला सकते हैं। उसके अलावा भूटान की, की जो क्वीन है, उनकी मदर को हाल ही में यूएन पॉपुलेशन अवार्ड मिला है इंडिविजुअल कैटेगरी में 2020 के लिए। तो इनका नाम है गायल, गायलियम सेंगे चोडेंग वांगचुक। इन्हें सेक्सुअल हेल्थ और जेंडर वायलेंस जो होती है, जो लैंगिक हिंसा होती है, इसके लिए इन्हें ये पुरस्कार मिला है। इससे पहले दो भारतीयों को ये पुरस्कार ऑलरेडी मिल चुका है। उसमें पीएम इंदिरा गांधी जिनको 1983 में मिला है, उसके साथ में जेआरडी टाटा जो है इनको 1992 में ये पुरस्कार मिला है। तो चलिए आज का जो हमारा विश्लेषण है वो यही समाप्त होता है। मुझे सुनने के लिए आप सभी का धन्यवाद। इसी तरह पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए। Thank you.